नमस्कार, खबरों की खबर में आपका स्वागत है। आज सवेरे से ही सोशल मीडिया और मीडिया में Prashant Kishor का ऑडियो वो सुपर वायरल चल रहा है कि ये इसने क्या कह दिया और किसके सामने कहा और किस तरह की बातें कही। कुछ मजेदार चीजें हैं, कुछ हकीकत है और कुछ ऐसे सवाल इस पूरे ऑडियो टेप से खड़े हो रहे हैं जिसे समझना बेहद ही जरूरी है। दरअसल Prashant Kishor ने यह कहा कि Trinamool Congress हार रही है, Bharatiya Janata Party की सरकार बंगाल में बन रही है और उसको बाकायदा जिस दलील के साथ सारी थ्योरी ऐसा लग रहा था कि Prashant Kishor ममता दीदी के एडवाइजर नहीं बल्कि एक Bharatiya Janata Party के सलाहकार हैं। दरअसल इस टेप में जो बवाल मच रहा है उससे पूरी की पूरी TMC एम्बेरस्ड है। साथ ही साथ वो तमाम TMC Congress के जो लीडर्स हैं जो Prashant Kishor को देखना तक नहीं चाहते, वो अब कह रहे हैं कि कितनी बड़ी भूल Mamata Banerjee से हो गई कि आपने Prashant Kishor के हाथों में पार्टी की पूरी बागडोर दे दी थी। और जब चुनाव के बीच में अभी तो फोर्थ फेज का ही मतदान हुआ है और अभी तो चार फेजेस और बाकी हैं, जिन मतलब आधा चुनाव अभी बाकी है और आपका जो सेनापति है वो कह रहा है कि हम तो इस युद्ध को हार चुके हैं। लेकिन पहले समझते हैं कि इस टेप में आखिर है क्या। वैसे मैं आपको बता दूं, कई सारे टेलीविजन चैनल के ऊपर यह चल रहा है कि इस टेप की हम पुष्टि नहीं करते, ये टेप का ये BJP के द्वारा बाकायदा इसको रिलीज किया गया है। हस-, उसकी हकीकत ये है कि इस टेप के आने के बाद Prashant Kishor ने खुद ट्वीट किया है और ये कहा कि अगर BJP में हिम्मत है तो इस टेप का पूरा हिस्सा दिखाएं, जिसमें मैं ये भी कह रहा हूं कि अभी भी BJP को सौ सीटें नहीं आएंगी। मतलब आप समझिए, टेलीविजन चैनल वाले कह रहे हैं कि इसकी पुष्टि नहीं करना चाहते और जिसकी आवाज है वो इसकी पुष्टि कर दे रहा है कि हाँ मेरी आवाज है, लेकिन पूरा ऑडियो को सुनना चाहिए जिसमें मैंने क्या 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 कहा है। खैर, वो पूरा सुनने वाले तो लोग हैं और वो सोशल मीडिया में पूरा का पूरा ऑडियो आ भी जाएगा, लेकिन सवाल यहाँ खड़ा ये हो रहा है कि Prashant Kishor ने क्या-क्या बातें कही। तो मुख्य बात जो है उसमें ये है कि Prashant Kishor ये कह रहे हैं, और मैं आपको बता दूं ये बातचीत हो रही है तमाम किस्म के जो लेफ्ट लिबरल कबाली, जो लुटियन पत्रकार हैं, जो दिन रात BJP और प्रधानमंत्री मोदी को गालियां देते रहते हैं, अफवाहें फैलाते हैं, झूठी पत्रकारिता करते हैं, इन लोगों के साथ इनकी बातचीत हो रही थी। इसमें बहुत सारे लोग थे, रवीश कुमार था, इसमें साक्षी जोशी थी, ये तमाम तरह के लोग जिसको आप जानते हैं अच्छी तरीके से सोशल मीडिया में किस तरह से ये लोग गंदगी फैलाने का काम करते हैं। इन सारे लोगों के बीच ये लोग सवाल पूछ रहे थे और Prashant Kishor जवाब दे रहा था। तो रवीश कुमार ने पूछा कि क्या लग रहा है वहां पे BJP को क्या सीटें आएंगी, क्या पूरा का पूरा ये चुनाव पोलराइज हो गया है, हिंदू मुसलमान हो गया है। अरे इनको तो ये सवाल पूछना चाहिए कि Mamata Banerjee क्यों पूरे चुनाव को कम्युनलाइज कर रही हैं, क्यों उनको नोटिस भेजा जा रहा है कि आप खुलेआम मुसलमानों से वोट की अपील कर रहे हैं। तो ये सवाल नहीं तो खैर जवाब क्या मिला? जवाब मिला कि हाँ, बाकायदा इस चुनाव में पोलराइजेशन हो गया है। और कई सारे सवाल हो रहे थे जिसका मैं जस्ट बता दूं। Prashant Kishor ने कहा कि एंटी इनकम्बेंसी काम कर रहा है ममता के खिलाफ। इन लोगों ने पूछा कि देश की हालत, देश की इकॉनमी तो बिल्कुल ख़राब है, तो ऐसे में क्या केंद्रीय सरकार के खिलाफ लोगों का मूड नहीं है? उन्होंने कहा कि नहीं नहीं नहीं। Prashant Kishor ने साफ साफ कहा कि हम लोग जमीन पे काम कर रहे हैं, मोदी सरकार के खिलाफ कोई भी एंटी इनकम्बेंसी नहीं है, और एंटी इनकम्बेंसी है भी तो वो Mamata Banerjee के खिलाफ है। और दूसरी जो अहम बात उसने कही कि दरअसल बंगाल में 25% लोग प्रधानमंत्री मोदी को भगवान मानते हैं और वो मोदी को इतना ज़्यादा, वो एक कल्ट फिगर बन गए हैं जिसकी वजह से लोग Bharatiya Janata Party को वोट देने के लिए मजबूर हैं। एक और अहम बात उसने ये भी कहा कि जो हिंदी भाषी हैं बंगाल के अंदर में काफ़ी बड़ी संख्या है, 30% के आसपास है, वो पूरे के पूरे लोग पोलराइज हो चुके हैं BJP के साथ, क्योंकि Mamata Banerjee ने ये बांग्ला बांग्ला उन्होंने कह दिया, इतना ज़्यादा आउटसाइडर इनसाइडर का बवाल उन्होंने मचा दिया। उस वजह से ये ये ऐसा नहीं है कि उनके खिलाफ कोई पोलराइजेशन किया जा रहा था या कोई हिंदू हिंदू हिंदुस्तान टाइप का वो कोई कैंपेन Bharatiya Janata Party कर रही थी। ये Mamata Banerjee और Prashant Kishor की गलती थी कि आपने इनसाइडर आउटसाइडर का मसला इतना ज़्यादा बड़ा बना दिया, जिसकी वजह से जो हिंदी भाषी बंगाली हैं उन्होंने बाकायदा BJP का दामन पकड़ लिया। एक और अहम बात जो मटुआ कम्युनिटी है, मतुआ कम्युनिटी के बारे में उसने पूछा तो उन्होंने कहा कि पिछले बार भी वो पूरी तरीके से BJP के साथ था, इस बार भी पूरी तरह BJP के साथ है। लेकिन इसमें एक और अहम बात जिससे इन सब पत्रकारों की घिग्गी बन गई, जब Prashant Kishor ने यह खुलासा किया कि इस बार जो शेड्यूल कास्ट हैं वो 27 फीसदी के आसपास हैं। ये समझिए, ये ये चुनावी आंकड़ा को समझना ज़रूरी है। 27 फीसदी के आसपास बंगाल के अंदर मुस्लिम वोटर्स भी हैं और 27 फीसदी वोटर्स यहाँ शेड्यूल कास्ट वोटर्स हैं। और जिस तरीके से मुस्लिम वोटर्स पूरी तरीके से TMC के साथ है, उसी तरीके से जो शेड्यूल कास्ट वोटर्स हैं वो Bharatiya Janata Party के साथ हैं। मतलब एक कड़ा मुकाबला है और इसलिए Prashant Kishor ये कहते हुए आ रहे हैं कि ये BJP को रोकना इस बार काफ़ी मुश्किलों भरा काम है और वो इसके लिए काम कर रहे हैं। उन्होंने एक और महत्वपूर्ण बात उन्होंने बताई और जो मैं आपको एक बात और बता दूं, एक बड़ी नेता है TMC की सुजाता मंडल। ये लोग कह रहे हैं कि भाई कि शेड्यूल कास्ट के लोग वो क्यों BJP के साथ हैं, क्योंकि TMC की जो मानसिक स्थिति जो है वो पूरी तरीके से डिरेल हो चुकी है। अब ये सुजाता मंडल ने जो ये बात कह दी कि सारे एस सी एस टी जो है वो भिखारी हैं, अब ये बताता है कि TMC की मानसिकता किस तरीके की है और किस तरीके से वो जातिवाद करना चाह रही है, लोगों को हीन दृष्टि से देखना। ये इस तरह के लोग राजनीति में रहेंगे और ये अपेक्षा करेंगे कि वो चुनाव जीत जाए, तो ये तो बड़ा मुश्किल सा मालूम सा पड़ रहा है। अब सवाल ये उठ रहा है कि Prashant Kishor ये कह के कहीं वो फंस तो नहीं गए। हमारी कुछ TMC के लीडर्स से बातचीत हुई जो शुरू से ही Prashant Kishor से नाराज चल रहे हैं, क्योंकि Mamata Banerjee ने Prashant Kishor के हाथ में सब कुछ सौंप दिया था। टिकट किसको देना है, कहाँ देना है, कैसे देना है, प्रचार की स्ट्रेटजी कैसे होगी, मीडिया कैसे कंट्रोल करना है, सोशल मीडिया में क्या होगा, ये सारी की सारी जो ताकत जो थी वो पावर Mamata Banerjee ने Prashant Kishor के हाथ में दे दिया था। उसकी एकमात्र वजह थी कि Prashant Kishor के पास ये चुनाव को जिताने का तो दायित्व था ही। Mamata Banerjee शुरू से ही बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट थी कि Bharatiya Janata Party के पास तो कार्यकर्ता ही नहीं है ग्राउंड के अंदर, इसलिए चुनाव जीतना बड़ा आसान काम होगा। लेकिन इसके जरिए वो इस चुनाव के जरिए अभिषेक बनर्जी को अपना उत्तराधिकारी, मतलब TMC का नंबर टू स्टैब्लिश करना है, ये काम Prashant Kishor को दिया गया था। अब पहला काम ही नहीं हो पा रहा है। Prashant Kishor अब ये कह रहे हैं कि बड़ा मुश्किल है। कई सारे लोग ये कहते हैं कि भाई BJP के पास कार्यकर्ता नहीं है, ग्राउंड वर्कर्स नहीं है। तो उन्होंने खुलासा किया कि एक दो डिस्ट्रिक्ट को छोड़ के, जैसे जहां पे सत्तर परसेंट साठ परसेंट मुस्लिम आबादी है, वहां पे थोड़े कम ग्राउंड वर्कर्स हैं, अदरवाइज पूरे बंगाल में हर जगह जितनी ताकत TMC के पास है उसी तरह की ताकत Bharatiya Janata Party ने जमीन पे पैदा कर ली है। और उन्होंने एक और खुलासा किया कि जो बहुत सारे कांग्रेस और लेफ्ट के जो काडर हुआ करते थे, जो ग्राउंड वर्कर्स हुआ करते थे, जो पूरी तरह से डेडिकेटेड थे वामपंथियों के लिए, वो अब Bharatiya Janata Party के लिए काम कर रहे हैं। और उन्होंने एक नया खुलासा किया जिससे ये लुटियन गैंग जो दिल्ली में बैठा हुआ है, ये जो टुकड़े टुकड़े गैंग है, उसको बड़ी मैंने हैरानी हुई होगी, अफसोस भी हो रहा होगा कि उसने कहा कि ये जो वामपंथी वोटर्स हैं, समर्थक हैं और कई सारे जो लोकल लीडर, स्थानीय जो टोला मोहल्ला के जो लीडर्स होते हैं, उनको लग रहा है कि TMC का जाना ज़रूरी है। एक बार TMC चली गई तो फिर से ये कांग्रेस पार्टी और वामपंथियों की दुकान यहाँ पे चल पड़ेगी। ये Prashant Kishor की बात है। वो ये बता रहे हैं कि ये जो बदलाव हुआ है उस वजह से Bharatiya Janata Party की स्थिति बहुत मजबूत है। अब सवाल यह है कि Mamata Banerjee क्या करेगी। Mamata Banerjee का सेनापति जो इस चुनाव को लीड कर रहा था, सब कुछ तैयारी कर रहा था, अब वही कह रहा है कि भाई आप चुनाव हार रहे हैं। तो क्या Mamata Banerjee इस चार फेज के बाद इस हारे हुए सेनापति को बाहर का रास्ता दिखाएगी, या फिर वो इतने मजबूत हो गए हैं, TMC के ऊपर इतने हावी हो गए हैं कि इन बयानों के बावजूद, ये एक्सेप्ट करने के बावजूद वो TMC में बने रहेंगे और उसको लगातार अभी चार फेजेस में गाइड करते रहेंगे? क्योंकि TMC के अंदर से ही आवाज़ ये उठने लगी है कि इस Prashant Kishor को इमीडिएटली हटाया जाए और उनको जो है फिर उसी तरीके की बातचीत, जिस तरह की भाई BJP का एजेंट घुसाया TMC के अंदर, उस तरह की बातचीत करके आप जो है इसका पूरा का पूरा हिसाब किताब कर दें। एक राय TMC में इस बात के ऊपर बन रही है। दूसरी बात जो Prashant Kishor की है, Prashant Kishor ने तो ये दावा किया था कि वो अपने इस काम धाम को, ये जो आईपैक का वो जो चुनावी प्रक्रिया को मैंने बेचने का काम करता है, चुनाव में कंसल्टेंसी देने का काम करता है, स्ट्रेटजी बनाने का काम करता है, कि वो उसे छोड़ देगा अगर Bharatiya Janata Party 100 सीट से ज़्यादा लेकर के आएगी। अब सवाल बहुत ही सिंपल है कि इस खुलासे के बाद से Prashant Kishor ने जो अपनी मन की बात कही है, जो दिल की बात कही है, और इस बात के लिए तारीफ करनी पड़ेगी कि उसने सच सच जमीनी हकीकत को बताया है, तो शायद ये भी हो सकता है कि हार से पहले Prashant Kishor अपना बचाव के लिए वो दलीलें निकाल रहे हैं, बहाना निकाल रहे हैं कि जब चुनाव हारने के बाद वो ये कहेंगे कि देखिए मैंने तो कहा था कि ज़मीन स्थिति इस तरह से बदल गई है, या वो है, या फिर अगर 100 सीटें BJP को आ जाती हैं तो क्या Prashant Kishor अपना ये दुकान बंद कर देंगे? ये एक बड़ा सवाल है। लेकिन फिलहाल इस ऑडियो टेप की वजह से बंगाल की राजनीति में भूचाल सा आ गया है। TMC के लोग नाराज हैं कि इस तरह इस मौके पे Prashant Kishor इस तरह की बातें कैसे कर सकते हैं। बंगाल चुनाव पे हमारी नज़र बनी हुई है। आप देखते रहिए Capital TV. हमारे वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।